मायावती ने बिगाड़ा अखिलेश यादव का गणित, कन्नौज से अकील अहमद पट्टा को दिया टिकट। दरअसल आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव 2024 में बसपा सुप्रीमो मायावती अकेले ही चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी हैं। वहीं समाजवादी पार्टी का कांग्रेस से गठबंधन हो गया है। बसपा का मतवाला हाथी अकेले ही सपा की हवा निकालने का काम कर रहा है। सपा को इस बात की आशंका थी कि बीएसपी कन्नौज से मुस्लिम प्रत्याशी उतार कर मुश्किलें खड़ी कर सकती है। सोमवार को बीएसपी ने कन्नौज लोकसभा सीट से अकील अहमद पट्टा को प्रत्याशी बनाया है। बीएसपी ने जैसे ही मुस्लिम प्रत्याशी के नाम का ऐलान किया, उधर बीजेपी के खेमे में मिठाइयां बढ़ गई। इस तरह से बसपा ने अखिलेश यादव को कन्नौज में घेरने की तैयारी कर ली है। आगे आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने कन्नौज से लोकसभा चुनाव लड़ने के संकेत दे चुके हैं। अखिलेश यादव ने पार्टी के करीबियों और सक्रिय नेताओं से बात करके स्वयं के उतरने की बात करके तैयारियों के निर्देश दिए हैं। कन्नौज लोकसभा सीट पर उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2019 तक समाजवादी पार्टी का कब्जा रहा है। कन्नौज लोकसभा सीट से सपा की पारिवारिक सीट मानी जाती है। कन्नौज लोकसभा सीट सपा की पारिवारिक सीट मानी जाती है। अखिलेश यादव और डिंपल यादव ने सियासी पारी की शुरुआत कन्नौज से ही की थी, लेकिन मोदी लहर में सपा के कन्नौज से पैर उखड़ना शुरू हुए और उन्हें चुनाव में भारी नुकसान उठाना पड़ा। बीजेपी ने कन्नौज से एक बार फिर से सुब्रत पाठक को प्रत्याशी बनाया है। मायावती के एक दांव से कन्नौज की लड़ाई त्रिकोणी हो गई है। आगे आपको बता दें कि कन्नौज लोकसभा क्षेत्र के रसूलाबाद में रहने वाले अकील अहमद पट्टा को बीएसपी ने प्रत्याशी बनाया है। इनकी पत्नी सुल्ताना बेगम ग्राम प्रधान रह चुकी हैं। अकील अहमद और उनकी पत्नी इससे पहले समाजवादी पार्टी में थे, लेकिन कुछ ही महीने पहले उन्होंने सपा से त्यागपत्र देकर बसपा की सदस्यता ग्रहण की थी। बीएसपी के जोनल कोऑर्डिनेटर नौशाद अली ने पार्टी के पदाधिकारियों के साथ कानपुर देहात के रसूलाबाद में बैठक की। इसमें नौशाद अली ने अकील अहमद के नाम की घोषणा कर दी थी। आगे आपको बता दें कि सपा की घेराबंदी हो रही है। दरअसल आपको बता दें कि बसपा सुप्रीमो मायावती ने कन्नौज से बड़ा दांव खेला है। उन्होंने कन्नौज से मुस्लिम प्रत्याशी उतारकर सपा की घेराबंदी शुरू कर दी है। बीएसपी के मुस्लिम प्रत्याशी उतारने से बीजेपी को संजीवनी मिल गई है। अकील अहमद के आने से बीजेपी के खेमे में खुशी की लहर है, तो वहीं सपा के खेमे में हलचल तेज हो गई है। कन्नौज में बड़ी तादाद से मुस्लिम वोटर हैं। यदि मुस्लिम वोटर सपा और बसपा के बीच बढ़ता है तो इसका सीधा फायदा बीजेपी को मिल सकता है। वहीं सपा को भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। 2019 में सुब्रत पाठक ने डिंपल को हराया था। लोकसभा चुनाव 2019 में बीजेपी के सुब्रत पाठक ने डिंपल यादव को हराया था। पहली बार कन्नौज में सुब्रत पाठक ने कमल खिलाया था। सुब्रत पाठक ने डिंपल यादव को बारह हजार छियासी वोटों से हराया था। बीजेपी के सुब्रत पाठक को पाँच लाख पाँच लाख इकसठ हजार दो सौ छियासी वोट मिले थे। वहीं सपा बसपा गठबंधन प्रत्याशी डिंपल यादव को पाँच लाख उनचास हजार दो सौ वोट मिले थे। लोकसभा चुनाव 2024 में कन्नौज के परिणाम देखने वाले होंगे। दिलचस्प की बात होगी कि त्रिकोणी मामला देखने को मिलेगा।